नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का KarmVeer ICS में, जहां पर मैं मधु पूरी Indian Polity को M.C.Q वाइज कवर करा रही हूं। आज का लेक्चर नंबर 70 है जो कि बेस्ड है लोकपाल एंड इम्पोर्टेंट कमीशंस पे। आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, अगर Indian Polity आपके सिलेबस में है तो ये पूरी की पूरी प्लेलिस्ट आप सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस पूरी की पूरी प्लेलिस्ट को कम से कम 3 से 4 बार जरूर देखें, जिससे कि जब आप एग्जामिनेशन हॉल में जाएं और पॉलिटी क्वेश्चंस को सॉल्व करें तो आपके लिए काफ़ी ईजी हो और आप काफ़ी अच्छे से सारे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर पाएँ। क्योंकि काफ़ी पॉलिटी जो है काफ़ी स्कोरिंग सब्जेक्ट भी है और इसके कम से कम 20 से 25 क्वेश्चंस हर एग्जाम में पूछे जाने की संभावना, संभावनाएं होती हैं। और अगर इन क्वेश्चंस को आप अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो आपके लिए ज़रूरी होता है कि आप क्वेश्चंस का निरंतर अभ्यास करते रहें और क्वेश्चंस के निरंतर अभ्यास करने के लिए ये पूरी पूरी श्रृंखला आप सभी के लिए बनाई जा रही है। तो उम्मीद है कि आप पूरी श्रृंखला को एंजॉय करेंगे और अच्छे से इसको देखा करेंगे। इसी उम्मीद के साथ चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। Question number 1, what was the objective of the protection of human rights act 1993? मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम 1993 का उद्देश्य क्या था? आपके ऑप्शन हैं A, better protection of human right, मानवाधिकारों की बेहतर सुरक्षा। B, to constitute human rights protection commission, मानवाधिकार संरक्षण आयोग का गठन करना। C, to constitute human right protection commission in the state, राज्य में मानवाधिकार संरक्षण आयोग का गठन करना। D, all of the above, उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option D, all of the above. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 2, who is not a member of the committee for the appointment of chairperson and members of the National Human Rights Commission? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति के लिए बनी समिति का सदस्य कौन नहीं है? आपके ऑप्शन हैं A, speaker of the house of people, B, chairman of the council of state, C, leader of opposition in the house of people, D, leader of opposition in the council of state. दूसरे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option B, chairman of the council of state. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 3, who is not the ex officio member of the National Human Rights Commission? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का पदेन सदस्य कौन नहीं है? आपके ऑप्शन हैं A, the chairperson of the National Commission for Minority, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष।
B the chairperson of the Law Commission of India, Bharat के विधि आयोग के अध्यक्ष। C the chairperson of the National Commission for the Scheduled Caste and Scheduled Tribes, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए राष्ट्रीय आयोग के अध्यक्ष। D the chairperson of the National Commission for Women, राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष। तो तीसरे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option B the chairperson of the Law Commission of India, Bharat के विधि आयोग के अध्यक्ष। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number four, consider the following statement regarding the National Human Right Commission of India. First, its chairman must be retired Chief Justice of India. Second, it has formation in each state as a state human right commission. Third, its power are only recommendatory in nature. Fourth, it is mandatory to appoint a woman as a member of the commission. Which of the above statement are correct? Bharat के राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला, इसका अध्यक्ष भारत का सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश होना चाहिए। दूसरा, प्रत्येक राज्य में राज्य मानवाधिकार आयोग के रूप में इसका गठन होना चाहिए। तीसरा, इसकी शक्तियां प्रकृति में केवल अनुशासनात्मक हैं। चौथा, आयोग में किसी महिला को सदस्य नियुक्त करना अनिवार्य है। तो उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है वो आपको बताना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? देखिए, पढ़िए आप लोग स्टेटमेंट और इसका आंसर बताइए कि चौथे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा। ठीक है, तो तीसरा क्वेश्चन क्या करेगा, it powers are only recommendatory nature, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। और चौथा क्या कह रहा है कि it is mandatory to appoint a women as a member of the commission, ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। लेकिन जो पहला कह रहा है कि its chairman must be retired Chief Justice of India, तो ये गलत स्टेटमेंट है। ये जरूरी नहीं कि वो retired chief justice he of India ही हो। और दूसरा क्या है, it has formation in each state as state human right commission, ये भी गलत स्टेटमेंट है। तो तीसरा और चौथा स्टेटमेंट इसमें सही है। तो ऑप्शन बी देखिए थ्री एंड फोर, इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number five, in relation to offences described under section 175, section 178, section 179, section 180 और section 228 of the Indian Penal Code, the Human Rights Commission is to be deemed. भारतीय दंड संहिता की धारा 175, धारा 178, धारा एक धारा 180 या धारा 228 के अंतर्गत वर्णित अपराधों के संबंध में मानवाधिकार आयोग को माना जाएगा। आपके ऑप्शन हैं A criminal court, B civil court, C revenue court, D none of the above. तो पांचवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सिविल कोर्ट।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 6, in which section of the Human Rights Protection Act 1993 is public servant defined? मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम 1993 की किस धारा में लोक सेवक को परिभाषित किया गया है? आपके ऑप्शन हैं A section 2, B section 3, C section 2H, D section 2M। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी सेक्शन 2M। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 7, every members of the commission, state commission and every officer appointed और authorised by the commission और state commission to exercise functions under the protection of Human Right Act is to be deemed. आयोग, राज्य आयोग के प्रत्येक सदस्य और मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम के तहत कार्य करने के लिए आयोग या राज्य आयोग द्वारा नियुक्त या अधिकृत प्रत्येक अधिकारी को क्या माना जाएगा? आपके ऑप्शन हैं A public officer, B public servant, C officer of commission, D none of the above. तो सातवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पब्लिक सर्वेंट। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 8, read the following and select the correct answer from the code given below. Assertion A, the National Human Right Commission is to be headed by a person who has been a former Chief Justice of India. Reason, the chairperson of NHRC holds office for a term of 5 years or till they attain the age of 70 years, which is earlier. निम्नलिखित पढ़ें और नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का आपको चुनाव करना है। दावा, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का नेतृत्व एक ऐसे व्यक्ति को करना है जो भारत का पूर्व मुख्य न्यायाधीश रहा हो। कारण, एनएचआरसी का अध्यक्ष 5 वर्ष की अवधि के लिए या 70 वर्ष की आयु प्राप्त करने तक जो भी पहले हो पद पर बना रह सकता है। तो बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसमें बता दूं, National Human Right Commission is to be head by the who has been former Chief Justice of India. नहीं, ये गलत है, जरूरी नहीं कि वो former chief justice India, India ही हो जो उसको हेड करे। तो असर्शन ए है। इसके बाद का कह रहा है रीजन कि the chairperson of National Human Right Commission hold office for a term of 5 year. नहीं, गलत है, 2019 में संशोधन किया गया था और ये टर्म ऑफ 3 साल का कर दिया गया है और attain the age of 70 years. तो इस तरीके से क्या होगा इसका, both A and R are false. Option D देखिए, both A and R are false. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Question number 9, according to the National Human Right Commission Act 1993, who amongst the following can be its chairman? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग अधिनियम 1993 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन इसका अध्यक्ष हो सकता है? A any serving जज of the Supreme Court, B any serving जज of the High Court, C only a retired Chief Justice of India, D retired और सर्विंग जज of the Supreme Court of India. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी रिटायर्ड और सर्विंग जज of the Supreme Court of India. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 10, who is the current chairman of the National Human Right Commission of India? Bharat के राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो जिस टाइम पे ये क्वेश्चन पूछा गया था उस टाइम के जो भी, अ, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन थे उसके अकॉर्डिंग ये आंसर होगा। आप लोग आज के अकॉर्डिंग इसको अपडेट कर लीजिएगा, ठीक है। आपके ऑप्शन है A Justice S Rajendra Babu, B Justice H L Dattu, C Justice K Balakrishnan, D Justice A S Anand. ठीक है, तो इसका आंसर इस टाइम के अकॉर्डिंग होगा जस्टिस एच एल दत्तू, लेकिन अभी जो सर्व कर रहे हैं वो अरुण कुमार मिश्रा जो है वो उसको सर्व कर रहे हैं, ठीक है। तो ये आप लोग याद रखिएगा। इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option B Justice H L Dattu. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 11, the tenure of the chairman of the National Human Right Commission is. राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल, कार्यकाल होता है। आपके ऑप्शन हैं A 3 years, B 4 years, C 5 years, D 6 years. Eleventh question का आंसर जाएगा ऑप्शन ए 3 इयर्स। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 12, the term of office of members of the National Human Right Commission from the date on which he she enters upon his her office is. राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के सदस्यों का कार्यकाल उनके कार्यभार ग्रहण करने की तिथि से कितना होता है? आपके ऑप्शन है ए 5 इयर्स और till the age of 65 years, B 5 years और till the age of 70 years, C 6 year और till the age of 65 years, D 3 years और until they attain the age of 70 years. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी 3 इयर्स और until they attain the age of 70 years. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Question number 13, while dealing with complaints or violation of human rights by the members of the armed forces, the commission either on its own motion or on receipt of a petition will. सशस्त्र बलों के सदस्यों द्वारा मानवाधिकारों के उल्लंघन की शिकायतों से निपटने के दौरान आयोग या तो स्वप्रेरणा से या याचिका प्राप्त याचिका प्राप्त होने पर क्या करेगा? आपके ऑप्शन है A enquire itself, B give direction to the concerned police officers to inquire, C seek a report from the central government, D none of the above. इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option C, seek a report from the central government. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 14, chairperson and members of state human right commission are appointed by. राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? आपके ऑप्शन से A president, B governor, C chief justice of high court, D none of the above. चौदहवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी गवर्नर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 15, who is not included in the committee to recommend name for the appointment of chairperson and members of state human right commission? राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति हेतु नाम की अनुशंसा करने वाली समिति में कौन शामिल नहीं है? आपके ऑप्शन हैं A chief minister, B speaker of the legislative assembly, C in charge of the department of home affairs, D governor. इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी गवर्नर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 16, a sitting जज of the high court और a sitting जज can be appointed as member of the state human right commission after consultation with. उच्च न्यायालय के एक वर्तमान न्यायाधीश या एक वर्तमान जिला न्यायाधीश को किसके परामर्श के बाद राज्य मानवाधिकार आयोग के सदस्य के रूप में नियुक्त किया जा सकता है? आपके ऑप्शन से A the governor, B the chief justice of the high court of the concerned state, C the chief justice of the supreme court of India, D the president. सोलहवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option B the chief justice of the high court of the concerned state. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 17, the state commission submits its annual report to the. राज्य आयोग अपनी वार्षिक रिपोर्ट किसे सौंपता है? आपके ऑप्शन हैं A governor, B state government, C chief justice of the high court, D chief justice of India. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option B state government.
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 18, in the definition of armed forces under the protection of human rights act which of the following is not included? मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम के तहत सशस्त्र बलों की परिभाषा में निम्नलिखित में से क्या शामिल नहीं है? आपके ऑप्शन हैं A navy, B armed forces of the state, C military, D air force. तो अठारहवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option B armed forces of the state. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 19, which one of the following is not the function of the state human right commission? निम्नलिखित में से कौन सा राज्य मानवाधिकार आयोग का कार्य नहीं है? आपके ऑप्शन हैं A enquire suo motu the violation of human right, B visit any jail, C review the protection of human right, D to punish for the violation of human right. Nineteenth question का आंसर हो जाएगा option D to punish for the violation of human right, मानवाधिकार के उल्लंघन के लिए दंडित करना। ठीक है, ये इसका कार्य नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 20, in the event of occurrence of any vacancy in the office of the chairperson of the state commission who can authorizes one of the member to act as chairperson? राज्य आयोग के अध्यक्ष के कार्यकाल में कोई रिक्त होने की स्थिति में सदस्यों में से किसी एक को अध्यक्ष के रूप में कार्य करने के लिए कौन अधिकृत कर सकता है? आपके ऑप्शन हैं A the chief justice of the high court, B the president, C the chairperson of the national human right commission, D the governor. तो बीसवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी द गवर्नर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 21, which among the following is not correctly match? निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? आपके ऑप्शन है A inter state council 1990, B national development council 1954, C central vigilance commission 1964, D national human right commission 1993। तो इसमें से कौन सा है जो सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए इंटर स्टेट काउंसिल बना था 1990 में, नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल कब बना था? 1954 की जगह पे 1952, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन 1964 और नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन 1993। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option B is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Question number 22, which one of the following is not a constitutional body? निम्नलिखित में से कौन सा एक संवैधानिक निकाय नहीं है? आपके ऑप्शन हैं A the human right commission, B finance commission of a state, C the Lok Sabha secretariat, D finance commission at the centre. तो इसका आंसर हो जाएगा option A the human right commission. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 23, which one of the following has a status different from the other three? निम्नलिखित में से किसकी स्थिति अन्य तीन से भिन्न है? आपके ऑप्शन हैं A backward class commission, B finance commission, C national human right commission, D election commission. तो तेईसवें क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option C national human right commission. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 24, which of the following are constitutional authorities? Select the correct answer using code given below. First, state election commission, second, state finance commission, third, district panchayat, fourth, state electoral officer. निम्नलिखित में से कौन संवैधानिक प्राधिकारी है? नीचे दिए गए कोड का उपयोग करके सही उत्तर का चुनाव करें। पहला, राज्य चुनाव आयोग, दूसरा, राज्य वित्त आयोग, तीसरा, जिला पंचायत, चौथा, राज्य निर्वाचन अधिकारी। तो इसका आंसर क्या जाएगा बताइए। देखिए जो पहला इसके अंदर आता है स्टेट इलेक्शन कमीशन भी आता है और फिर स्टेट फाइनेंस कमीशन भी आता है, ठीक है, और फिर स्टेट डिस्ट्रिक्ट पंचायत भी आता है। तो कौन-कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटीज हुई? पहला, दूसरा और तीसरा। तो ऑप्शन बी देखिए, 1, 2 and 3 only, B is the right answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 25, consider the following statement regarding appointment of National Commission for revising the Constitution. First, the report will be recommendatory nature. Second, the appointment was approved by Parliament. Third, it is presided over by Chief Justice M N Venkata, Venkatachaliah. Fourth, it will focus on socio-economic need of the country. Which of these statements are correct? संविधान में संशोधन के लिए राष्ट्रीय आयोग की नियुक्ति के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला, रिपोर्ट अनुशंसात्मक प्रकृति की होगी। दूसरा, नियुक्ति को संसद द्वारा अनुमोदित किया गया था। तीसरा, इसकी अध्यक्षता मुख्य न्यायाधीश एम एन करते हैं। चौथा, यह देश की सामाजिक आर्थिक जरूरतों पर ध्यान केंद्रित करेगा। तो कौन सा कथन सही है वो आपको बताना है। तो देखिए जो पहला कथन है कि the report will be of recommendatory nature, तो ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, ठीक है।
हमें सही बताना है और पहला जो है वो सही स्टेटमेंट है। उसको ऐसे क्या, it is presided over by the chief justice M N Venkatachaliah, ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। तो पहला और तीसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बताओ, इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option B one and three, ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तो इस तरीके से आज हमने सेट ऑफ 25 क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लिया है। अगर आप सभी को ये सीरीज अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए KarmVeer ICS को। साथ ही साथ अपने फीडबैक को भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिए। Thank you, thank you for watching.